आज हम RCCB, ELCB, RCD और RCB इन सभी में क्या अंतर होता है, हमें कहाँ पर किसे लगाना चाहिए, इन सभी के ऊपर अच्छे से बात करेंगे। तो बिना ज्यादा देर करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में हम सबसे पहले इनके फुल फॉर्म की बात करें तो RCCB की फुल फॉर्म होती है रेसिडुअल करंट circuit breaker. वहीं अगर ELCB की फुल फॉर्म की बात करें तो इसका पूरा नाम होता है अर्थ लीकेज circuit breaker. वहीं आप RCB और RCD की बात करो तो इसे बोला जाता है रेसिडुअल current breaker और RCD को रेसिडुअल करंट डिवाइस। दोस्तों अभी आपको यहाँ पर टोटल चार तरीके के circuit breaker देखने को मिल रहे हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे सिर्फ दो ही टाइप के circuit breaker है, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता भी होना चाहिए कि हमारी जो RCCB होती है ना, जिसे हम रेसिडुअल करंट circuit breaker बोलते हैं, इसी का ही दूसरा नाम होता है हमारा RCB। मतलब कहीं कहीं पर इसे RCB बोला जाता है या फिर कहीं कहीं पर इसे RCD भी बोला जाता है। तो अभी यहाँ पर आपको जो तीन फोटो दिख रही है ना, इसमें से यह जो है ये है हमारी RCCB, या फिर इसे आप बोल सकते हो RCB, या फिर आप इसे ही RCD भी बोल सकते हो। और इस पे यहाँ पे RCD लिखा हुआ है, इसको आप RCCB भी बोल सकते हो, आप इसे RCB भी बोल सकते हो। और अगर आप इनकी फुल फॉर्म को भी देखोगे ना तो इनकी फुल फॉर्म भी वही होती है, RCCB की होती है रेसिडुअल करंट circuit breaker, जबकि वहीं आप RCB को देखोगे तो यहाँ पे भी रेसिडुअल current breaker ही है, बस सर्किट हटा दिया। और RCD की बात करो तो इसका मतलब है रेसिडुअल करंट डिवाइस, यहाँ पे circuit breaker की जगह डिवाइस वर्ड का उपयोग कर लिया है। तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। वैसे इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर तो आपको हमेशा ही RCCB ही सुनने को मिलेगा। बाय चांस आपको कभी RCB या RCD सुनने को मिले तो आप खुद ही समझ जाइएगा कि उस समय भी RCCB की ही बात हो रही है। अब दोस्तों हम बात कर रहे थे इन तीनों के बीच में अंतर की, तो अभी हमको ये तो पता चल गया ये दोनों तो सेम ही है, तो इन दोनों का काम भी सेम ही है। तो अब सिर्फ अंतर बचता है हमारा RCCB और ELCB के बीच में कि आखिर इन दोनों के बीच में क्या अंतर है और हमें क्या लगाना चाहिए। तो दोस्तों इसका जवाब भी काफी ज्यादा सिंपल सा है। आपको यहाँ पे दो तरीके के circuit breaker देखने को मिल रहे हैं, एक है हमारा RCCB और दूसरा है हमारा ELCB। सबसे पहली चीज तो दोस्तों आपको दिमाग में यह रखनी है कि आज के समय तो ELCB जो circuit breaker है, अर्थ लीकेज circuit breaker, ये आना ही बंद हो गए हैं। तो आपको घर पे RCCB ही लगाना पड़ेगा या आपके इंडस्ट्री में कहीं पे भी आपको RCCB ही लगाना है। लेकिन अब सवाल उठता है कि आखिरकार ELCB बंद क्यों हो गए और ELCB में क्या अलग होता है RCCB से। तो पहली चीज दोस्तों, जिस तरीके से हमारे पहले कीपैड वाले मोबाइल फोन का इस्तेमाल होता था, उसके बाद में आजकल टच वाले फोन आ गए, स्मार्टफोन आ गए, तो एक तरह से हमारा क्या हो गया, जनरेशन बदल गई, मतलब धीरे धीरे चीजें एडवांस होने लगे। तो इसी तरह दोस्तों जो ELCB थी, ये ELCB जो थी इसमें कुछ कमियां थी, उसको सुधार के RCCB को लाया गया। लेकिन अब कमी क्या थी, तो सबसे पहली कमी जो मुख्य कमी थी ये थी कि जब आप ELCB की बात करते थे, ये ELCB होती थी हमारी वोल्टेज ऑपरेटेड। वोल्टेज ऑपरेटेड का मतलब क्या है, तो इसे आप आसानी से ऐसे समझ सकते हो। आपको RCCB का तो काम पता ही होगा कि RCCB क्या काम करती है, नहीं पता तो सिंपल सा वर्क है RCCB का। जैसे कि हमने कोई लोड चला रखा है, जैसे मान लीजिए ये मैंने एक लोड को चला रखा है, ये हमारा सिंगल फेज से चलने वाला है, फेस और न्यूट्रल चलने वाला है। तो इसको मैंने क्या किया, एक साइड से फेज दिया, दूसरे साइड से न्यूट्रल दिया। तो अब जब हमारा नॉर्मल कंडीशन, हेल्दी कंडीशन होता है, तो उस केस में क्या होता है, जितना फेज से करंट जाता है उतना ही रिटर्न होता है न्यूट्रल से। तो यही चीज होती है। तो जब हम RCCB को लगाते हैं सिस्टम में, तो RCCB क्या करती है, ये फेज और न्यूट्रल इन दोनों के बीच में जो करंट फ्लो हो रहा है इसको कंटिन्यू सेंस करती रहती है। और जैसे ही कभी अनहेल्दी कंडीशन हो जाती है, मतलब हमारे सिस्टम में कोई फॉल्ट आ जाता है या फिर कोई गलती से किसी वायर को टच कर लेता है, तो उस केस में क्या होता है, इन दोनों के बीच में जो कोई सेम करंट फ्लो होना चाहिए था वो सेम ना होके उसमें थोड़ा सा अनबैलेंस हो जाता है। तो ये जो अनबैलेंस होता है ना, इसी अनबैलेंस को ही RCCB हमारी सेंस करती है और ट्रिप कर जाती है। तो दोस्तों RCCB का काम तो आपको पता चल गया। यहाँ पे कई सारे लोग RCCB की वर्किंग को सिंगल फेज और थ्री फेज में लेके भी कंफ्यूज होते हैं। वो बोलते हैं कि हमने तो न्यूट्रल समझ लिया, लेकिन अगर हमारा कोई लोड है, वो लोड हमारा थ्री फेज supply चल रहा है, आर वाई बी से चल रहा है, तो उस समय RCCB कैसे काम करती है? तो दोस्तों उस समय भी RCCB इसी तरीके से काम करती है। RCCB आपस में जो दो फेज है इनके बीच में हमारे करंट को मेजर करती है कि जो करंट है वो आपस में इक्वल है या नहीं। अगर वो ऊपर नीचे होता है तो RCCB ट्रिप कर देती है। तो यहाँ पर हमने क्या समझा कि जो RCCB काम करती है वो करती है हमारा जो करंट है इस करंट के इम्बैलेंस को चेक करती है, और कभी दोनों के बीच में करंट में डिफरेंस हो जाता है तो उस समय RCCB हमारी ट्रिप हो जाती है। लेकिन दोस्तों वहीं अगर हम बात करें ELCB की, तो ELCB कैसे काम करती थी? तो दोस्तों ELCB हमारी होती थी वोल्टेज ऑपरेटेड। यहाँ वोल्टेज ऑपरेटेड का मतलब यह है कि जिस तरीके से RCCB हमारी करंट को सेंस करती है, इसी तरह की ELCB हमारे वोल्टेज को सेंस करती थी। ये क्या करती थी, जब हमारे सिस्टम में कोई फॉल्ट आता है तो क्या होता है दोस्तों, हमारा करंट काफी ज्यादा फ्लो होने लग जाता है, तो इसकी वजह से हमारा जो वोल्टेज होता है उस वोल्टेज में भी अनबैलेंस होता है। ELCB जो होती थी वो हमारे उस वोल्टेज को मेजर करती थी कि हमारा जो सिस्टम है इस सिस्टम में हमारा दोनों में इक्वल वोल्टेज है या नहीं, उसको सेंस करके हमारी ट्रिप करती थी। इसके अलावा दोस्तों ELCB का एक और नुकसान ये भी था, ELCB के लिए हमें अर्थ वायर की नीड होती थी। जैसे कि आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको कितने सारे पॉइंट दिख रहे हैं, यहाँ पे फेस न्यूट्रल कनेक्ट करने के लिए, यहाँ पे आप लोड को कनेक्ट कर सकते हो, लेकिन इसके अलावा भी आपको यहाँ पे दो पॉइंट देखने को मिल रहा है। ये किस लिए? तो ये है दोस्तों हमारे अर्थ वायर को कनेक्ट करने के लिए। मतलब कि हमारे जो अर्थ का एक वायर है वो आप लाके इस पॉइंट पे जोड़ोगे और यहाँ से आप अर्थ को निकाल के आपके लोड पे जोड़ दोगे। लेकिन दोस्तों जो हमने ELCB की बात करी जिसके अंदर हमें अर्थ वायर की नीड होती थी, वो काफी टाइम पहले से ही आना बंद हो चुकी है। मतलब इसको 10-12 साल हो गए, इसके पहले से आना बंद हो चुकी है। इसके बाद में हमारी नॉर्मल ELCB आने लगी जो कि वोल्टेज से ऑपरेट होती थी, लेकिन वोल्टेज से ऑपरेट होने वाली ELCB भी आज के समय नहीं आती। मतलब आज के समय ELCB ही आपको देखने को नहीं मिलती, आज के समय सिर्फ आपको RCCB ही देखने को मिलती है। और RCCB क्या है? तो RCCB ELCB का एक एडवांस वर्जन है, तो हम सभी को RCCB को ही उपयोग करना चाहिए। लेकिन दोस्तों अब आप RCCB को उपयोग करना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि RCCB को तीन टाइप में बांटा जाता है उसकी सेंसिटिविटी के आधार पे। RCCB तीन टाइप की कौन कौन सी है? एक होती है थर्टी मिली एम्पियर, जैसे आपको यहाँ पे लिखा हुआ भी दिख रहा है, ये RCCB तीस मिली एम्पियर की, इसके अलावा सौ मिली एम्पियर की भी आती है और तीन सौ मिली एम्पियर की भी आती है। तो इसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है कि कौन सी RCCB का उपयोग किस जगह किया जाता है, आप वह वीडियो एंड स्क्रीन से जाके देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको आज का टॉपिक क्लियर हुआ होगा कि RCCB, ELCB और RCD इनमें क्या अंतर होता है। आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर electrical आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Electrical वीडियो आप पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।